Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, so please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Parichay में। दोस्तों, फ्राइडे तीन जून को मैंने एक वीडियो बनाया था ऑपरेशन ब्लू स्टार के ऊपर, और क्योंकि वो वीडियो लंबा हो रहा था तो मैंने आपसे कहा था कि मैं इसको दो पार्ट्स में कवर करूंगा। तो आज यानी कि छह जून को ऑपरेशन ब्लू स्टार का अंत हुआ था, यानी कि ये ऑपरेशन खत्म हुआ था। तो मैं इसका दूसरा पार्ट आज बना रहा हूं और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया गया। मैं उस वीडियो का लिंक ऊपर शेयर कर रहा हूं, आप प्लीज़ उसको देखिए ताकि बहुत सारी बातें आपको क्लियर हो जाएं, आपको पता चल जाए कि Khalistan मूवमेंट क्या है, साथ ही आपको पता चल जाए कि भिंडरावाले कौन था और उसको इतना बड़ा बनाने के पीछे के कारण क्या थे, इस सब में इंदिरा गांधी और Congress की क्या भूमिका थी। तो दोस्तों, अब मैं करता हूं इस वीडियो को शुरू और आपको बताता हूं कि किस तरीके से ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया गया। आज ऑपरेशन ब्लू स्टार की अड़तीसवीं बरसी है। ऑपरेशन ब्लू स्टार Amritsar के स्वर्ण मंदिर से अलगाववादियों को खाली कराने का अभियान था, जो पिछले तीन सालों से यहाँ डेरा जमाए बैठे थे। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के आदेश पर सेना का यह ऑपरेशन मुख्य तौर पर तीन से आठ जून उन्नीस सौ चौरासी तक चला था। हालांकि इस अभियान की रणनीति पर काफी पहले से ही काम शुरू हो चुका था। भिंडरावाले ने हरमंदिर साहब को पूरी तरह से अपना अड्डा बना लिया था। उन्नीस सौ तिरासी के शुरू के दिनों में स्पेशल ग्रुप यानी एसजी नाम की एक गुप्त यूनिट से सेना के छह अधिकारियों को इजरायली कमांडो फोर्स सायरत मतकल के गुप्त अड्डे पर पहुंचाया गया। टेल अवीव के पास स्थित इस अड्डे पर इन सैनिक अधिकारियों ने सड़कों, इमारतों और गाड़ियों के बड़ी सावधानी से बनाए गए मॉडलों के बीच आतंक से लड़ने की बाईस दिन तक ट्रेनिंग ली। फरवरी उन्नीस सौ चौरासी में स्पेशल ग्रुप के सदस्य श्रद्धालुओं और पत्रकारों के वेश में स्वर्ण मंदिर में घुसकर आसपास का सारा नक्शा देखकर आए थे। डायरेक्टर जनरल सिक्योरिटी ने पीएम इंदिरा गांधी को स्वर्ण मंदिर को दबोचने के लिए एक गुप्त मिशन के बारे में बताया, जो सैनिक हमले से कुछ ही कम था। उनका कहना था कि ऑपरेशन सनडाउन असल में झपट्टा मारकर दबोचने की कार्रवाई है। हेलीकॉप्टर में सवार कमांडो स्वर्ण मंदिर के पास गुरु नानक निवास गेस्ट हाउस में उतरेंगे और भिंडरावाले को वहां से उठाकर ले आएंगे। ऑपरेशन को सनडाउन नाम इसलिए दिया गया था क्योंकि सारी कार्रवाई आधी रात के बाद ही होनी थी, जब भिंडरावाले और उसके साथियों को इसकी उम्मीद सबसे कम होती। लेकिन आम लोगों की मौत की आशंका से इंदिरा गांधी ने इस अभियान को हरी झंडी नहीं दी। ऑपरेशन सनडाउन के रद्द होने के बाद ऑपरेशन ब्लू स्टार की तैयारी की गई। एक जून उन्नीस सौ चौरासी को सीआरपीएफ और बीएसएफ ने गुरु रामदास लंगर परिसर पर फायरिंग शुरू कर दी। सेना के आदेश के तहत हो रही इस फायरिंग में कम से कम आठ लोग मारे गए थे। दो जून उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय सेना ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा सील कर दी थी। Punjab के गांवों में आर्मी की सात डिवीजन तैनात कर दी गई। रात होते होते मीडिया और प्रेस को कवरेज करने से रोक दिया गया। Punjab में रेल, रोड और हवाई सेवाएं सस्पेंड कर दी गईं। पानी और बिजली की सप्लाई रोक दी गई।
विदेशियों और एनआरआई की एंट्री पर भी पाबंदी लगा दी गई। 3 June उन्नीस सौ चौरासी को शुरू हुआ ऑपरेशन ब्लू स्टार और इसके तहत पूरे Punjab में कर्फ्यू लगा दिया गया। सेना और पैरामिलिट्री फोर्सेस की गश्त बढ़ा दी गई। मंदिर परिसर से लगे आने जाने के सभी रास्ते सील कर दिए गए। सेना को जानकारी थी कि स्वर्ण मंदिर के पास की सत्रह बिल्डिंगों में आतंकवादियों का कब्जा है, इसलिए सबसे पहले सेना ने स्वर्ण मंदिर के पास होटल टेम्पल व्यू और ब्रह्मबूटा अखाड़ा में धावा बोला, जहां छिपे आतंकवादियों ने बिना ज्यादा विरोध किए समर्पण कर दिया। शुरुआती सफलता के बाद सेना इस ऑपरेशन के अंतिम चरण के लिए तैयार थी। Commanding officer major general K S Brar ने अपने कमांडोज को मंदिर के अंदर घुसने के आदेश दिए, लेकिन यहाँ जो कुछ होने वाला था इसका अंदाजा तो खुद बरार को भी नहीं था। बरार के आदेश के बाद चारों तरफ से कमांडोज पर फायरिंग शुरू हो गई। इस फायरिंग में सेना के 20 से ज्यादा जवान शहीद हो गए। जवानों पर अत्याधुनिक हथियारों और हैंड ग्रेनेड से हमला किया गया था। अब तक साफ हो चुका था कि जितनी भी इंटेलिजेंस सेना के पास थी वो इंटेलिजेंस पूरी तरह से गलत थी। 4 June उन्नीस सौ चौरासी को सेना ने भिंडरावाले के सैन्य सलाहकार शाबेग सिंह की किलाबंदी को खत्म करने की कार्रवाई शुरू कर दी। ऐतिहासिक रामगढ़िया बंगा पर बमबारी शुरू की गई। इस दौरान करीब 100 लोग मारे गए। एसजीपीसी के पूर्व प्रमुख गुरचरण सिंह तोहड़ा को भिंडरावाले से बातचीत करने के लिए भी भेजा गया। इस दौरान गोलाबारी को रोक दिया गया था। हालांकि तोहड़ा की बातचीत नाकाम रही, जिसके बाद फायरिंग फिर से शुरू हो गई। 5 June उन्नीस सौ चौरासी को सुबह होते ही हरमंदिर साहिब परिसर के भीतर गोलाबारी शुरू हो गई। सेना की 9वीं डिवीजन ने अकाल तख्त पर सामने से हमला किया। रात में साढ़े दस बजे के बाद काली कमांडो पोशाक में 20 कमांडो चुपचाप स्वर्ण मंदिर में घुसे। उन्होंने नाइट विजन चश्मे, एम वन स्टील हेलमेट और बुलेट प्रूफ जैकेट पहन रखी थी। उनके पास कुछ M P five सब मशीन गन और ए के फोर्टी सेवन राइफल्स भी थीं। उस समय एस जी की छप्पनवीं कमांडो कंपनी भारत में अकेला ऐसा दस्ता था जिसे तंग जगह में लड़ने का अभ्यास कराया गया था। हर कमांडो शार्प शूटर, गोताखोर और पैराशूट के जरिए विमान से छलांग लगाने में माहिर था और 40 किलोमीटर की रफ्तार से मार्च कर सकता था। उनमें से कुछ ने गैस मास्क भी पहन रखे थे और ज्यादा असरदार आंसू गैस, सीएक्स गैस के गोले छोड़ने के लिए गैस गन भी ले रखी थी। 6 June उन्नीस सौ चौरासी को सुबह 4 बजे के आसपास 3 विकर विजन टैंक लगाए गए। उन्होंने 105 मिलीमीटर के गोले दागकर अकाल तख्त की दीवारें उड़ा दी। इसके बाद कमांडो और पैदल सैनिकों ने उग्रवादियों की धरपकड़ शुरू कर दी। सुबह 6 बजे रक्षा राज्य मंत्री के पी सिंह देव ने आर के धवन के निवास पर फोन किया। उन्होंने इंदिरा गांधी तक यह संदेश पहुंचाने को कहा कि ऑपरेशन कामयाब रहा, लेकिन बड़ी संख्या में सैनिक और सिविलियन मारे गए हैं। 7 June उन्नीस सौ चौरासी को सेना ने हरमंदिर साहिब परिसर पर प्रभावी कब्जा जमा लिया।
8 June 1984 को तत्कालीन राष्ट्रपति जैल सिंह ने स्वर्ण मंदिर का दौरा किया। हालांकि उनके साथ मंदिर गए एसजी दस्ते के कमांडिंग ऑफिसर एक लेफ्टिनेंट जनरल किसी उग्रवादी निशानची की गोली से बुरी तरह घायल हो गए। 10 June 1984 तक दोपहर तक पूरा ऑपरेशन खत्म हो गया और इस ऑपरेशन में भिंडरावाले भी मारा गया। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से Congress ने भिंडरावाले के उदय में उसकी मदद की। Congress का प्लान था अकालियों के आगे एक ऐसे व्यक्ति को खड़ा करना जिससे कि चुनाव में अकालियों को नुकसान हो और Congress का फायदा हो। लेकिन Congress का यह दाव खुद उनके ऊपर ही उल्टा पड़ गया जब भिंडरावाले इतना ताकतवर हो गया कि उसने केंद्र सरकार को ही चुनौती देना शुरू कर दिया। दोस्तों, यह ऑपरेशन ब्लू स्टार न केवल Punjab बल्कि पूरे भारत के लिए ही एक काला अध्याय क्यों है और क्यों मैंने ऐसा कहा था कि आज़ाद भारत के इतिहास के अंदर ऑपरेशन ब्लू स्टार एक काले पन्ने के जैसा है, क्योंकि दोस्तों ऑपरेशन ब्लू स्टार की वजह से आगे चलकर हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की भी हत्या कर दी गई थी। और उसके परिणाम स्वरूप आपको पता ही होगा दोस्तों कि किस तरीके से सिखों का नरसंहार भी हुआ था, जिसमें ना जाने कांग्रेसियों ने कितने निर्दोष सिखों की हत्या कर दी थी। हालांकि इंदिरा गांधी को उसके अंगरक्षकों ने मारा था जो कि सिख थे, लेकिन केवल दो लोगों के गलत करने की वजह से अगर पूरी एक कम्युनिटी को आप निशाना बनाएंगे तो वो कहाँ तक सही है। सिख दंगों में बच्चों, बूढ़ों, महिलाओं और जवान हर उस व्यक्ति को मारा गया या नुकसान पहुंचाया गया जो कि सिख धर्म से जुड़ा हुआ था। अब आप सोचिए दोस्तों कि अगर Congress ने भिंडरावाले की मदद नहीं की होती तो वो आगे चलकर इतनी बड़ी दिक्कत नहीं बना होता, ना ही ऑपरेशन ब्लू स्टार होता और ना ही उसके परिणाम स्वरूप इंदिरा गांधी की हत्या की गई होती। और अगर इंदिरा गांधी की हत्या ही नहीं होती तो उन्नीस सौ चौरासी में सिख नरसंहार भी नहीं होता। दोस्तों, इसीलिए ऐसा कहा गया है कि कई बार एक छोटी सी बीमारी आगे चलकर एक जानलेवा बीमारी में तब्दील हो जाती है। इसीलिए किसी भी बीमारी का इलाज शुरुआत में ही करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम उसको बढ़ने देंगे तो आगे चलकर वो हमें और ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगी। और ऐसा ही हुआ हमारे देश में, जब Congress ने अपने राजनीतिक लालच में आकर ऐसी गलतियां की जिसकी वजह से न केवल Congress को नुकसान हुआ बल्कि हजारों बेगुनाह लोगों की भी जानें गई। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को जब इंदिरा गांधी की उनके दो सिख अंगरक्षकों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, इसके बारे में हम आगे चलकर फिर से कभी बात करेंगे। आज जो मेरा वीडियो था उसका उद्देश्य था आपको ऑपरेशन ब्लू स्टार को कैसे अंजाम दिया गया इसके बारे में बताने का। पिछले वीडियो में मैंने आपको इसके पूरे बैकग्राउंड से अवगत कराया था और इस वीडियो में ऑपरेशन ब्लू स्टार को कैसे अंजाम दिया गया उससे अवगत कराया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल फिर एक नया वीडियो लेकर आप सबसे मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.